Hello everyone, I am Abhijeet. इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं एक must have computer and laptop accessory की। सो, कुछ दिनों पहले मेरे पाम में पेन हो रहा था and then I figured out कि कॉलेज शुरू होने के कारण मेरा LAPTOP यूजेज पहले से बढ़ गया है एंड मैं जो Mouse Pad यूज़ कर रहा हूँ वो एक रेगुलर Mouse Pad है। दैट्स वाई आई थॉट कि मुझे एक न्यू Mouse Pad लेने की ज़रूरत है जिसका पाम रेस्ट कंफर्टेबल हो। तो मैंने ऑनलाइन सर्च करना शुरू कर दिया। After checking some mouse pads from different brands I got this and ये Mouse Pad मुझे बढ़िया लगा। So I order this product और अब वेट कर लेते हैं इसके डिलीवर होने का। So finally mouse pad is delivered and ये आता है Tukzer ब्रांड की तरफ से। इसे मैंने परचेज किया फोर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में, बट सेल में ये थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में भी मिल जाता है, जैसा मैंने अभी चेक किया। अब आप लोग कहोगे कि इतना पे करने की क्या ज़रूरत थी एक Mouse Pad के लिए। So wait and watch till the end. Box की बात करें तो बॉक्स काफ़ी प्रीमियम दिखता है, यहाँ पर ब्रांडिंग भी की हुई है। वैसे ये Mouse Pad और भी कलर्स में अवेलेबल था, बट मैंने ब्लैक कलर पिक किया। You can check description for link. Moving on, पीछे की तरफ कुछ की फीचर्स लिखे हुए हैं जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। सो, फटाफट से इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। इसके लुक्स की बात करें तो ये काफ़ी प्रीमियम दिखता है एंड यहाँ पर Tukzer की ब्रांडिंग भी की हुई है जो देखने में काफ़ी सही लग रहा है। इसमें Lycra Fabric का इस्तेमाल किया गया है for smooth and seamless mouse control. Two centimetre की हाइट है फॉर कंफर्ट। इसकी बिल्ड की बात करें तो सिलिकॉन से बना होने के साथ ही साथ इसमें Memory Foam दिया गया है, जिसके कारण मैंने इसे परचेज किया। Memory Foam एक ऐसा मटेरियल है जो काफ़ी सॉफ्ट एंड कंफर्टेबल होता है हमारी बॉडी के लिए। फॉर एग्जाम्पल, शूज़ में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, जिससे कि अगर आप काफ़ी चलते हैं या दौड़ते हैं तो आपके पैरों के पेन को रिड्यूस किया जाए बाकी अदर मटेरियल्स के मुकाबले बेटर तरीके से। Memory Foam जहाँ पर भी यूज़ हो रहा होता है, वो चाहे Mouse Pad में हो या शूज़ में, वहाँ के पेन को ख़त्म तो नहीं कर सकता बट रिड्यूस कर सकता है as much as possible, like pain होने से बचा सकता है। इसमें एंटी स्लिप रबर बेस दिया गया है, जिसका मतलब है कि ये स्लिप नहीं करेगा आपके टेबल से। तो अब मैं Mouse Pad को थोड़ा यूज़ कर लेता हूँ, उसके बाद आगे बात करते हैं। So after using it for less than a week, मैं यही कहूँगा कि ये प्रोडक्ट अपने प्राइस को जस्टिफाई करता है। मेरा पाम पेन वाला इशू भी सॉल्व हो गया। इसे यूज़ करते वक्त मुझे काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस मिला, वो चाहे Mouse Pad पर माउस एक्टिविटी कंट्रोल करते वक्त हो या पाम रेस्ट के पर्सपेक्टिव से कहूँ। इसका मटेरियल मुझे पर्सनली काफ़ी सॉफ्ट लगा, जिसके कारण पेन भी नहीं होता लंबे वक्त तक यूज़ करने पर। प्लेन सरफेस पर इसकी ग्रिप भी बढ़िया है, बट हाँ, इस Mouse Pad के डायमेंशंस कम है, यानी कि ये साइज़ में छोटा है। नॉर्मल यूज़र्स के लिए डिसेंट है, बट मे बी गेमर्स के लिए सफिशिएंट ना हो। सो मैं यही कहूँगा कि अगर आप एक अच्छा Mouse Pad ढूंढ रहे हैं जो आपके कंफर्ट को ध्यान रखे, तो आप इसे परचेज कर सकते हैं। बाकी अगर आपके ध्यान में कोई Mouse Pad है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कर दीजिए सभी कंप्यूटर और LAPTOP यूजर्स के साथ and subscribe for more videos like this. I will see you in the next one.